अब तो ठीक होंगे आज की इस वीडियो में आपको थोड़ी सी लोकेशन में चेंज आएगा बट आपको आज में बताने वालूंगा इस कि आप किस तरह से स्पेशली अपने जितने भी आईफोन यूजर्स हैं वो किस तरह से अपने आईफोन के उपर लाइफ वीडियो को ऐसा वाल वेपर के तौर पर सेट अप कर सकते हैं तो बहुत सिंपल है बट यह देखने से पहले प्लीज आप मेरे चैनल को करते हैं सब्सक्राइब मेरे बैल आक्यों करते हैं प्रेस ताके फूटर वीडियो आपको भी मिसना कर पाएं और गाईज अब चलें शुरू करते हैं तो सबसे पहले जो आपने करना है वह आपने अपने एप स्टोर में जब आप जाएंगे तो आपने यहां पर लिखना है वीडियो टू लाइफ तो अब जब आप यह लिख लेंगे गाईज तो उसके बाद आपने इसको सर्च करना है और जो आप सर्च करेंगे तो यह वीडियो टू लाइव आ गया है यह एक एप कि बशक्राइब होगा इस तरह का आप देख सकते हैं यहां पर क्लियर लि इसको आपने डाउनलोड कर लेंगे अधु है रहे हूँ आपनि गैलरी के अंदर जहां पर मैं सिंप्ली अपनी वीडियो से लट कर सकता हूँ यह वाली वीडियो है मेरे पास एक से मैंने डाउनल तो जब मैं वापिस जाऊंगा अपनी photos gallery में और देखुंगा तो यहां पे आपको वीडियो देखने को मिल जाती है अब अगर मैं जाता हूं एपनी settings में और जाता हूं अपने wallpaper में set करने के लिए इसको as a wallpaper पर आप देख सकते हैं कि यह मेरे camera roll में शो हो रही है तो जब मैं इसको click करूँगा तो यहां पर आगी है live photo जब मैं इसको set करूँगा तो यह मैं सिर्फ lock screen के लिए set करूँगा क्योंकि वहीं पर इसका full आपको view देखने को मिलेगा तो आप गाइस मैं करता हूं अपने phone को lock और आपको दिखाता हूं तो अभी तो देख सकते हैं आप स्टिल है और यब आप इस पर 3D टाच करेंगे तो देखें आपके वीडियो तो वह उपर आप देख सकते हैं कि play होना शुरू हो गई है तो गाइस यह है simple method अगर आप चाहते हैं कि आप अपने iPhone पर कोई लाइव वाल पर रखें तो यह था उसका एक hack जिसके थुरू आप लाइव वाल पर डेफिनेटली रख सकते हैं लाइव वीडियो वाल पर आइ